आप भी अगर सोशल मीडिया का धड़ल्ले से इस्तेमाल करते हैं तो ये खबर आपके लिए है। अरे कहाँ जा रहे हैं, आप ही के लिए है। जी हाँ, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, मैं कीर्ति और आप देख रहे हैं Jan Sandesh Times. WhatsApp पर अब ज्यादा सियापा फैलाया तो जेल के चक्कर काटने पड़ेंगे। आजकल सोशल मीडिया पर जिसे देखो लगा पड़ा रहता है, कुछ तो अपनी कलाकारी दिखाते हैं और कुछ बस इधर से आया उधर फैलाया वाला कांड करते रहते हैं। लेकिन बच्चा सुधर जाओ, नहीं तो अब लंबे जाओगे। काहे कि मैसेज भेजने और बातचीत के दौरान लापरवाही बरती तो आप जेल की सलाखों के पीछे पहुंच सकते हैं। अगर आपको भी ऐसा लग रहा है कि आखिर WhatsApp कैसे जेल पहुंचा सकता है, तो आपको पता होना चाहिए कि एक चैटिंग प्लेटफॉर्म है और जहां पर आप आसानी से अपने कॉन्टैक्ट से कनेक्ट कर सकते हैं। कई बार आप ऐसे ग्रुप्स के साथ जुड़ जाते हैं जहां पर शायद ही कुछ लोग आपको जानते होंगे और उनमें से ज्यादातर लोग आपसे अनजान रहते हैं। ऐसे में कुछ भी कहने और मैसेज करने या फिर कोई मीडिया फाइल भेजने से पहले आपको काफी ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि आप अगर ऐसा नहीं करते तो आपको पुलिस और कचहरी के चक्कर काटने पड़ सकते हैं। दरअसल आप अगर किसी ग्रुप में जुड़े हुए हैं तो जाहिर सी बात है उस ग्रुप में अलग-अलग विचारधाराओं और धर्म संप्रदाय के लोग होंगे। ऐसे में कई बार आपके किसी मैसेज या किसी, अ, मीडिया फाइल से किसी भी मेंबर की भावनाएं आहत हो सकती है। मान लीजिए आपने कोई जाति सूचक या अभद्र भाषा का इस्तेमाल ग्रुप पर किया तो जाहिर सी बात है कि इसे लेकर कोई शख्स आहत हो सकता है और अगर इस बात की कंप्लेन पुलिस के IT cell में हो जाए तो मैसेज भेजने वाले और ग्रुप एडमिन को पुलिस थाने बुलाया जा सकता है। इस पूरी प्रक्रिया में अगर आपकी संलिप्तता पाई जाती है तो आपको जेल भी जाना पड़ सकता है। इसलिए भैया हम तो यही कहेंगे कि कुछ भी फॉरवर्ड करने से पहले थोड़ा सोच समझ लीजिए करिए। खबर आपके काम की लगी हो तो आप बता दीजिए आपको ये कैसी लगी। आप कमेंट के बॉक्स में जाकर कमेंट कर कर हमें बता सकते हैं। और अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर हाजिर होंगे ऐसे ही अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए Jan Sandesh Times.